दोस्तों, यहाँ पे ये लोन है पैंतीस हजार तक की लिमिट देती है, जो कि आप अपने बैंक में इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं आधार कार्ड, पैन कार्ड में बिना किसी इनकम प्रूफ के। लेकिन यहाँ पे मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा इससे आप लिमिट लीजिए, बिल्कुल जी हाँ, सच सुन रहे हैं। अब आप कहोगे सर ऐसा क्या है, क्यों नहीं कर रहे हो? जी हाँ दोस्तों, ये है रिंग ऐप। अब ऐप का नाम सुनते ही आपके अंदर खलबली मची गई होगी, आप जानते हो गए ही होगे जो रिंग को यूज कर रहे हैं कि कितना ये परेशान करती है। इसके एजेंट घर पे आते हैं, दो सौ रुपया चार सौ रुपए तक के लिए हमने देखा है कि एजेंट घर पे आते हैं। कुछ जगह मैंने ये भी देखा है कि बदतमीजी से बात करी है, बहुत ज्यादा परेशान करते हैं। ऐसा ही करीब पूनावाला फिनकॉर्प इसकी एनबीएफसी है। तो यहाँ पे आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि यहाँ पे हमारे एक सब्सक्राइबर के घर में एक recovery agent घुस गया जो कि रिंग का था। करीब तीन से साढ़े तीन हजार की लिमिट थी, उन्होंने उसको लिया था और वो समय से पे नहीं कर पा रहे थे, कुछ वजह ऐसी पड़ गई और उन्होंने बढ़ाते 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 करीब आठ से नौ हजार के आसपास कर दिया। करीब चार पांच महीने हो गए हैं वो नहीं पे कर पा रहे, उनकी हालत दयनीय से भी नीचे हो चुकी है। और ऐसे में recovery agent कम से कम महीने में दो से तीन चक्कर उनके पास मारता है और गंदी गंदी गाली गलौज के साथ ये सारे काम करता है। अब यहाँ पे क्या करना है यही आज मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर को बिल्कुल ऐसी जानकारी नहीं थी कि आखिर इनसे निपटना कैसे। उनको ये लग रहा था कि अब हम ऐसे चुंगल में फंस चुके हैं कि शायद हम इससे कहीं बाहर नहीं निकल पाएंगे, हम किसी के कर्जे में दब चुके हैं, हमको जेल हो जाएगी अगर हमने इसका पैसा नहीं दिया। क्या हुआ आगे, कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपको सुनेंगे ना, अगर आप सुनेंगे ना तो आप कहोगे वाकई में यार रिंग बहुत खराब ऐप है। देखिए, आप किसी loan app का पैसा ले रहे हैं, समय से चुका रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, चुकाइए। अगर उसके बाद भी अगर परेशानी आ रही है तो यार कंपनी की डिफॉल्ट है, कंपनी को उस पर लगाम कसनी होगी। और अगर समय से पेमेंट नहीं कर रहे हैं तो उसमें आपकी गलती है। क्यों भैया? क्योंकि ये किसी के सगे नहीं है। ये बात हमें हमेशा चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं, लोन लो तब लो जब आप चुकाने में सक्षम हो। खैर वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम चैनल है एट the rate vinay जो स्क्रीन पे लिख के आ रहा होगा, इससे आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं, मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो आप लिंक पे डायरेक्ट क्लिक करके भी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां पे ऐसी अपडेट देता हूं, शायद आपको यूट्यूब पे नहीं दे पाऊंगा मैं, क्योंकि प्राइवेसी का चक्कर होता है, इसलिए चैनल को जरूर ज्वाइन कर ले, टेलीग्राम वाले को बहुत जरूरी है। तो दोस्तों यहाँ पे रिंग ऐप काफी टाइम तो चल रही है और काफी इसके डाउनलोड से करीब पांच लाख से ऊपर डाउनलोड लगभग हो चुके हैं। मैंने देखा नहीं है, क्या पता एक मिलियन हो गए हो, मुझे नहीं पता, क्योंकि रिंग पे मैं ध्यान ही नहीं देता हूं ज्यादा, क्योंकि रिंग का हमेशा आए दिन शिकायत रहता है, रिंग का आज एजेंट आ गया, रिंग ने इतना पेनल्टी लगा दिया, ये ब्याज लगा दिया, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। अब यहाँ पे बात आती है कि घर पे एजेंट अगर आ जाए इसका, क्योंकि एजेंट तो उसके आते ही आते हैं, तो क्लियर है।
और यहाँ पे कितने चांसेस है पुलिस केस के और एजेंट के मतलब जो हाथापाई करता है या गाली गलौज करता है या घर पे आ रहा है तो उससे कैसे निपटे। देखिए पहली बात तो पुलिस का तो ये कुछ नहीं कर सकते, मतलब पुलिस में तो केस लेके नहीं आ सकते। लेकिन हाँ, आजकल कंपनियाँ देखने में आया है कि जो एक प्रोसीजर होता है, अगर कोई बंदा लोन डिफॉल्टर हो गया है और लोन समय से नहीं चुका पा रहा है, चाहे 2000 का 3000 कोई भी हो, तो उसको कायदे में कोर्ट जाना चाहिए उस कंपनी को कि भैया कंपनी मतलब कायदा ये बनता है कोर्ट में चलो भैया, हम कोर्ट में फैसला करेंगे, रूल ये होता है। लेकिन उस ये लोन को एक ऐसी क्रिमिनल एक्टिविटी में चेंज करते हैं, 422 लगा दी, 420 लगा दी, 406 लगा दी, वो धाराएँ हैं होती क्रिमिनल एक्टिविटी की, लेकिन बहुत मामूली धाराएँ हैं। अगर आपके ऊपर लग भी जाती है तो आप खड़े खड़े जमानत ले लोगे, ऐसी है, लेकिन है धाराएँ क्रिमिनल एक्टिविटी की, जब 422 दो साल की सजा है, ठीक है, जज आपको खड़े खड़े जमानत दे देगा, हटाओ यार जमानत लो, अपना केस लड़ते रहो। तो यहाँ पे ये धमकाने के लिए बहुत है, जिसने कभी कानून का नाम ना सुना हो, जेल का नाम ना सुना हो, नोटिस का ना चेहरा देखा हो, पुलिस का चेहरा ना देखा हो, इन चंगुलों में ना पड़ा हो, तो उसके लिए चीजें बहुत बड़ी हैं। अब बात आती है घर पे एजेंट आता है तो क्या करे, जो कि हमारे सब्सक्राइबर घर पे आया है। हमारे सब्सक्राइबर को नॉलेज कहते ही नहीं थी, इन्होंने लोन ले लिया था, तीन हजार का लोन आठ हजार रुपए दे दिए, और उसके बाद भी वो एजेंट अभी भी मांग कर रहा है, क्योंकि एजेंट को ये मालूम पड़ चुका है कि अनपढ़ है, गवार है, मतलब है तो पढ़ लिखा, उसके बाद भी अनपढ़ गवार इसलिए है क्योंकि उन्हें नॉलेज नहीं है लोन के बारे में। उन्हें ये लगा कि भैया लोन है चुकाना पड़ेगा, चुका देंगे। अब कोई एजेंट ऐसा भी आता है, अब वो दुनिया भर की ऐसी भी धमकी दे के जाता है कि भैया आप सोच ही नहीं सकते हो, कैसे भी करके किसी ने बोला होगा कि भैया तुम vinay LLB को फॉलो कर लो, वो तुम्हारी मदद कर देगा। तो उन्होंने हमको ढोना ढानी करी, उस भाई का मेरा धन्यवाद करना चाहूँगा, हमारा सब्सक्राइबर ही है, तो उन्होंने सलाह दी होगी, तो उन्होंने कैसे भी करके मेरे से कॉन्टेक्ट कराया, मैंने उनको पूरा समझाया, तब उनके समझ में आया कि भैया ऐसे भी इनके अधिकार हैं। और अब जब अगली बार एजेंट आए तो क्या करना है तुमको, तो उस एजेंट ने उनको कभी बोला घर पे मैं पुलिस लेके आऊँगा, कभी बोला कि मैं घर पे यहाँ बदतमीजी करूँगा, कभी गाली गलौज करके गया है, कभी कुछ करके गया है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह हो गई कि वो जब तक कोई जानकारी नहीं थी तो क्या करते बेचारे, रिकॉर्डिंग नहीं कर पाए, क्योंकि रिकॉर्डिंग तो दो चीजें होती है, एक तो मैं आपको प्रूफ दिखा पाता तो कुछ लोग गाली नहीं बक पाते, कमेंट में तक गाली पड़ गई होंगी, स्क्रिप्टेड वीडियो बना रहा है। दूसरा, अगर बना लेते जब नॉलेज होती तो हमको आसानी रहती उनके ऊपर केस करने में। हाल ही में मैंने अभी विशाखापट्टनम साइड में केस करवाया है, एक एजेंट था बजाज फाइनेंस का, ठीक है, तो उसको लेके पूरी कंट्रोवर्सी वहाँ बहुत चली थी। तो मैंने एक हमारे वकील अच्छे, ठीक है, मित्र हैं, उनको मैंने बोला, उन्होंने पूरा केस हैंडल किया, क्योंकि विशाखापट्टनम तो मेरे यहाँ से तो बहुत हजारों किलोमीटर दूर है, मैं नहीं जा सकता। तो यहाँ पे अब मैंने उनको समझा दिया है, जब भी आए आपको कुछ नहीं करना है, आएगा जरूर, वो फिर से आएगा, महीने में तीन चक्कर मारता है कम से कम, हफ्ते में एक चक्कर जरूर मारेगा। कि उसने मुझे ये भी बोला कि सर वो मेरे घर में उसकी वाइफ है, उसको गलत निगाह से देखता है।
ठीक है, तो ये चीजें भी सामने आ रही है निकल के, इससे भी आप अलर्ट रहिएगा। तो मैंने उससे कहा कि इसे आपकी जो करना है करने दे, लेकिन इस बात का ध्यान रखना सारी चीजें कैमरे में रिकॉर्ड हो, कोशिश ये करना कि वो जो हरकतें करना है उसे करने देना, तुम कुछ मत करना, तुम उसे रोकना। एक हम्बल होता है ना कि सामने वाला कोई बदतमीजी कर रहा है, हाथापाई कर रहा है, भैया छोड़ दो यार, ये कर दो, हमें हम, हम हमारी गलती क्या है, हमने तो ऐसा कुछ, मतलब आपको सिर्फ मतलब रिक्वेस्ट करनी है, उससे टाइम मांगना है, ऐसी चीजें करनी है, आपको कोई हाथापाई गाली गलौज नहीं करना है, आपको सामने वाला कर रहा है उसे करने दो। एक बार अगर वीडियो बन गई ना, तो जैसा विशाखापट्टनम में हमने करवाया है, जेल जाने के कगार पे है, अभी पुलिस रिमांड में भेजा गया है भैया कि हाँ भैया सच में जो ये पे ये धाराएं लगाई हैं पुलिस ने, ये कितनी सच है, अभी मतलब पूरा मामला जांच में है। ठीक है, अभी धाराएं बन नहीं पाई हैं, लेकिन धाराएं बन चुकी हैं, बहुत जल्दी एफआईआर में कन्वर्ट हो जाएंगी, सारे काम प्रोसेस में है। तो उनको भी हम बहुत जल्दी उनको अकल ठिकाने लगा देंगे अगर एजेंट ऐसा करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम लगाम कसने वाले लोग हैं। अगर हम ये बोलते हैं कि आप इस ऐप से लोन लो और समय से चुकाओ, आप समय से नहीं चुका रहे हो तो आपकी गलती हम मानेंगे। अगर आप समय से चुका रहे हो फिर भी कंपनी गलत कर रही है, तो ऐसा नहीं है कि कंपनी को हम बख्श देंगे, कंपनी को भी हम कोर्ट में लेके जाएंगे, चाहे कंज्यूमर फार्म में लेके जाएं, चाहे हाई कोर्ट लेके जाएं, या किसी कोर्ट लेके जाएं। और हम ये काम खुद करते हैं, हम किसी पे फूलते नहीं है, खुद के दम पे हम फूलते हैं। इस बात का ध्यान रखें, कोई भी कंपनी हो, कोई भी माई का लाल है तो उसकी ऐसी तैसी हम करेंगे। भाई इतना ध्यान रखना, आपकी तरफ से कमी ना हो। तो जो भाई है उनको मैंने यही बोला है, या आपके साथ भी कभी ऐसा होता है recovery agent अगर कभी आ जाए रिंग का, तो आप उसका स्वागत करो, अपनी तरफ से अच्छे से बोलो, अपनी तरफ से सारे काम अच्छे से करो। अगर वो गंदे बात करता है, गंदी हरकतें करता है, कुछ करता है, तो आप उसकी रिकॉर्डिंग करो। भाई देखिए, प्रूफ तो देना पड़ेगा, चाहे आप कहीं भी जाओगे आपको साबित करने के लिए प्रूफ देना पड़ेगा। आप केवल कागजों पे सारे काम नहीं कर सकते। एक कोई वीडियो ऑडियो ऐसी बनाओ, लगे कि हाँ सामने वाला बंदा कर रहा है, और जितनी जम के कर सको उतनी वीडियो बना लो बंदे की, तो केस होगा, जेल जाएगा, ऊपर से मानहानि भी ठोकेंगे उसके ऊपर, कंपनी के ऊपर, ठीक है ना। तो सारे काम आज के टाइम में यार संभव है, लेकिन आपको उसके लिए कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी। या तो फिर ऐसी सुनते रहो, सहते रहो, बर्दाश्त करते रहो, चलने दो गाड़ी ऐसी बिना जानकारी के। यही होता है। उस एजेंट ने, रिंग वाले ने क्या समझा कि मैं तो मतलब जितना मुझे सुनने में आया वो ये लग रहा था कि उसकी नजर थी उसकी वाइफ पे गलत, मतलब ठीक है ना, जो हमारे सब्सक्राइबर है जो ये रिंग से लोन लिया था, बहुत परेशान हो चुके थे। वो मजबूरी में अपनी बात किसी रिश्तेदार को रिश्तेदार को नहीं बोल पा रहे थे कि मैंने लोन लिया, ऐसे ऐसे कोई पसंद कर रहा है। पुलिस में नहीं जा पा रहे थे क्योंकि वो खुद उल्टा पुलिस को धमकी दे रहा था कि ऐसा ना हो गया मैंने लोन लिया, पुलिस मुझे उठा के ले जाएगी, तुमने लोन लिया, तुमने नहीं चुकाया तो तुम तुम पे जेल हो जाएगी, ऐसा डरा रखा था। तो ये लोग माइंड का ऐसा ब्रेन वॉश कर देते हैं सामने वाले का कि उसका दिमाग ही पूरा खराब हो जाता है। तो यहाँ पे चाहे रिंग का एजेंट हो, चाहे किसी कंपनी का एजेंट हो, फाड़ो सबकी, क्योंकि किसी के सगे नहीं है। अगर कोई अच्छे से बात कर रहा है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सौ में से सौ ही खराब है, दस लोग अच्छे भी होते हैं। अगर अच्छे लोग हैं तो उनसे अच्छे से पेश आओ, अदरवाइज उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग जरूर करो यार। चाहे घर में कैमरे लगवा लो, चाहे किसी से बोल के रखो, चाहे कुछ भी खुद से बनाओ, कुछ भी करो, और अपनी तरफ से कोई भी आपको ऐसा काम नहीं करना है जो क्रिमिनल एक्टिविटी में है, ताकि कल को वो ना आपको फंसा सके। आपके पास सबूत ऐसा होना चाहिए कि आप उनको फंसा सको, ये काम आपको करना है।
समझ रहे हो ना क्या कह रहा हूं मैं? तभी कुछ हो पाएगा अगर इनसे लड़ना है तो, इनकी फाड़नी है तो। तो यहाँ पे ये पूरा किस्सा था कि भैया एजेंट ने घर पे आके बहुत ज्यादा बदतमीजी करी है और कोई प्रॉपर सबूत नहीं है, सिर्फ बातें ही बातें हैं जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि प्रूफ होता तो मैं आपको दिखा सकता था। देखो भैया ऐसा हो रहा है, वरना बहुत से लोग गाली कहेंगे स्क्रिप्टेड वीडियो मन से कुछ भी बोलता है, क्या करें भैया, उन लोगों का काम है कहने का, कहिए। तो यहाँ पे अगली बार से अगर कोई वीडियो मेरे सामने आता है तो मैं आपको जरूर दिखाऊंगा। तो फिलहाल आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं, इनसे कैसे निपटना है। उम्मीद है कि पूरी बात आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों यहाँ पे अब मैं बात करता हूं लोन की। अगर लोन लेना है तो तब लो जब चुकाने में सक्षम हो, अदरवाइज मत लो। और लेना है तो एनबीएफसी ऐप से लो। तो यहाँ पे एक ऐप सजेस्ट कर दे रहा हूं, मन हो तो ले लेना, जरूरत हो तब लेना, अदरवाइज मैं बिल्कुल ये नहीं कि पकड़ के मैं कह रहा हूं ले ले लोन ले। ट्रू बैलेंस loan app है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, डाउनलोड करो, आधार लगाओ, पैन कार्ड लगाओ, कोई इनकम प्रूफ नहीं देना है, कोई स्टेटमेंट नहीं देना है। एक हजार से लेके बीस हजार तक का लोन आसानी से मिल जाएगा, मेरे लिंक से लोगे आसानी से मिल जाएगा। एक ऐप और है ZYPE करके, ठीक है, उससे भी आप लोन ले सकते हो, लेकिन सिर्फ सैलरीड पर्सन वालों के लिए है। पंद्रह हजार की सैलरी है आपकी, बस डिटेल्स फॉलो करो, बस डिटेल्स वहां पे अपनी डालो, सैलरी का जितना आप इनकम प्रूफ जो भी मांगे सब लगा डालो, और सैलरी वाले अच्छा खासा लोन ले सकते हैं पचास हजार तक का, ठीक है। दोनों का मैंने बता दिया, सैलरी और आधार कार्ड पैन कार्ड वाले तो ले सकते हो, जब जरूरत हो तब लेना। ऐसा नहीं है कि मैंने चेप दिया हूं, मैं चेप रहा हूं, मैं चेप ना रहा हूं, मैं बता रहा हूं, ठीक है। नॉलेज होना जरूरी है। कोई परेशानी है, घर पे एजेंट आ रहा है, जैसे इन भाई के पास आ रहा है, पूरा सॉल्यूशन दे दिया है, टेंशन मत लेना। एक महीने बाद अगर ये हरकत रही तो वो भी जेल पहुंचेगा। एजेंट का है, पुलिस का है, कोर्ट कचहरी का है, कोई लंगड़ है, भैया आपको समय चाहिए, कुछ भी चीजें हैं आपको नहीं पता है, बैंक के पास बात, इस बात का अधिकार है। अगर आप लोन चुकाने में सक्षम नहीं है, आपकी कंडीशन खराब हो गई है, आपका बिजनेस चला गया, डूब गया या जो है नौकरी चली गई है, तो बैंक आपको दो साल तक की मोहलत दे सकता है अपनी तरफ से। लेकिन बैंक वाले अधिकार नहीं बोलते, वो आपके अधिकार गिना देंगे। बैंक वाले आपको ये अधिकार नहीं बताएंगे आपका, वो अपना ही रखते हैं जिसमें उसका फायदा है। इस बात का ध्यान रखें। इस तरह की नॉलेज वीडियो चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मतलब ज्वाइन कर लें, बहुत जरूरी है। और कोई समस्या है तो मेरे को कमेंट करें, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा, ठीक है दोस्तों। मैं चलता हूं, जाने पहले हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।